Hello powerful soul, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने रीडिंग लेके आई हूँ और हम देख रहे हैं Birth Month Reading। तो यहाँ पे हम एक एक करके सारे मंथ की रीडिंग्स देखेंगे, ठीक है। आपका जो Birth Month है आप उसे चूज़ कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में Time Stamp है, ठीक है। तो अपना Birth Month आप चूज़ कर लीजिए, January है, February है, March है, जो भी है, और उससे रिलेटेड हम आपके मैसेजेस देखने वाले कि आपके लिए क्या खास मैसेजेस हैं। चलिए शुरू करते हैं। हेलो, January जिन लोगों ने चूज़ किया था, आइए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर। Okay, message of concern, insecurity, okay, message of concern, आपको कोई मैसेज आ सकता है जो आपको चिंतित कर सकता है, आपको परेशान, या फिर आप किसी के मैसेज का वेट कर रहे हो। यहाँ पर मैं देख रही हूँ आप में से काफ़ी लोग किसी के मैसेज का वेट कर रहे हो, चाहते हो उस पर्सन का मैसेज आ जाए, ठीक है। या तो आपको कोई जॉब को, आप चाहते हो जॉब लेटर, जॉब कॉल, कोई कॉल आपके लिए आ जाए, इंटरव्यू कॉल आ जाए, तो कुछ ऐसे के लिए शायद आप वेट कर रहे हो, कोई मैसेज के लिए वेट कर रहे हो, या किसी, किसी रिलेटिव, किसी अपने से आपकी बहुत समय से बात नहीं हुई है, उनसे भी आपकी बात हो सकती है। कोई ऐसा पुराना जो बहुत समय से फ्रेंड भी हो सकता है, कोई रिलेटिव हो सकता है, कोई ऐसा जिनसे आप बहुत समय से आप कांटेक्ट में नहीं थे, अचानक से उनका मैसेज आना, आपको याद करना, या तो कोई ऐसी न्यूज़ जो थोड़ी शॉकिंग हो आपके लिए, जिसे जो कि अरे ऐसा हो गया, ठीक है। ये कुछ ऐसी आपको न्यूज़ इस तरह से सुनने को मिल सकती है, या आप किसी के मैसेज का वेट कर रहे थे तो उनका मैसेज आ सकता है। यहाँ पे किसी चीज़ के लिए इनसिक्योरिटी दिख रही है आपको, कोई अब ऐसी चीज़ जो आपकी अपनी आप चाहते हो किसी और को ना दे, ठीक है। कोई बात की इनसिक्योरिटी आपके मन में है कि शायद आपको लग रहा है कि सामने वाला आपसे ज़्यादा बेटर है, इस चीज़ की इनसिक्योरिटी आपको हो रही है। या तो वो ऐसा लग रहा है कि आपकी कोई ऐसी सामान है आप किसी को देना नहीं चाहते।
ठीक है, या अपने रिलेशनशिप में आप इनसिक्योर हो रहे हो, अपने आप को लेके इनसिक्योर हो, आपको लग रहा है नहीं मैं सही नहीं लग रही, या मेरा मुझमें ये ख़राबी है या मुझमें वो ख़राबी है, ऐसा करके आपको कुछ दिख रहा है कि यार ये सही से मैं नहीं कर पा रही, वो बहुत अच्छा कर लेता है कर लेती। तो ये कुछ ऐसा मुझे आपको दिख रहा है कि, कि कोई बात है जो आपको परेशान करे, जहाँ पे आप ऐस, आपको ऐसा लग रहा है कि शायद मुझमें ये कमी है या, या मेरी ये चीज़ मैं किसी और को नहीं दे सकता या नहीं दे सकती है, ठीक है। या फिर आपकी रिलेशनशिप में ऐसा चल रहा है कि आपको डर है अपने पार्टनर को खोने का, या मेरा पार्टनर किसी और से बात तो नहीं कर रहा, ठीक है। इस तरह की कोई इनसिक्योरिटी मुझे ऐसा लग रहा है आपके अंदर यहाँ पर है, ठीक है। और कुछ लोग के लिए मैं देख पा रही हूँ शायद ये जो, जिस अगर पर्सन को लेके है तो शायद वो पर्सन का मैसेज यहाँ पे आपको आ सकता है, अगर किसी पर्सन को लेके ऐसा है तो। आइए देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यहाँ पे। New opportunities, possibilities and path opening. तो आपके लिए यहाँ पे न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, पॉसिबिलिटीज़ आ रही हैं और आपके लिए पाथ ओपन हो रहे हैं यहाँ पर। न्यू पाथ्स आपके लिए ओपन हो रहे हैं। Club, someone will try to make you do something against your will. तो कोई शायद आपसे कोई ऐसा काम करा सकता है जो आप नहीं चाहते हो करना, आप नहीं चाहते हो करना और कोई आपसे इसे करा सकता है, जिस वजह से भी शायद आप परेशान हो सकते हो कि नहीं मुझे तो ये नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर an arrogant and boastful person you should not cross. कोशिश करिएगा इन, इन लोगों से नहीं आप पाला पड़े आपका, ना मिलो जो बहुत एरोगेंट होते हैं, जो आपकी एनर्जीज़ को लो कर सकते हैं, ठीक है। कोई आप पे चिल्ला सकता है, गुस्सा कर सकता है, ठीक है, कुछ ऐसा कर सकता है। हो सकता है मैसेज के थ्रू, चूँकि यहाँ पे मैसेज ऑफ कंसर्न आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट मैसेज आया है, तो कोई हो सकता है कोई ऐसे आप पे बोल दिया, कोई गुस्सा दिया, कोई अपना ही कभी-कभी ऐसा हो जाता है, किसी को कोई चीज़ नहीं पसंद आई तो वो चीज़ आपको परेशान कर सकती है कि देखो इसने ऐसा कर, बहुत छोटी-छोटी बातों पे भी बहुत लोग बहुत कुछ बोल जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऐसे लोगों से बचना है जो बहुत एरोगेंट हैं, इनसे बच के रहिए। हो सकता है कि वो चाहते, कोई ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि आप, आप कुछ और चाह रहे हो पर वो, वो नहीं चाह रहे, वो ऐसा नहीं चाहते, कुछ और करा रहे हैं आपसे, आप, आप नहीं चाह रहे हो वो करना लेकिन वो आपसे करा रहे हैं कि नहीं करो ये काम को करो। तो ये चीज़ें भी हो सकती हैं आपके साथ। और न्यू अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके लाइफ में January, जिन, जिनका भी January मंथ में, अ, बर्थ हुआ है, आपके लिए न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आते हुए नज़र आ रही है। Spiritual guidance and protection from harm, मैं यहाँ पे आपके लिए प्रोटेक्शन देख रही हूँ हार्म से, ठीक है, मतलब आपको प्रोटेक्ट किया जा रहा है यहाँ पर। दूसरा गारंटीड सक्सेस, आपके लिए सक्सेस गारंटीड है, आपको सक्सेस मिलने वाली है यहाँ पर। दूसरा यहाँ पे देख रही हूँ someone is excited, sorry extremely stubborn and unwilling to change. तो यहाँ पे कोई है जो बहुत ज़िद्दी है और बदलना नहीं चाहता खुद को।
मैं अगर इस बारे में बात करूँ तो अपनी इस नेगेटिव, अगर ऐसा इनसिक्योरिटी आपको किसी चीज़ से हो रही है, किसी किसी भी चीज़ को लेकर भी और किसी चीज़ से भी, तो यहाँ पे मैं कहूँगी आपको थोड़ा सा ना अपनी ये नेगेटिव चीज़ को हटाने की ज़रूरत है। ये एक नेगेटिव ऊर्जा है, इसको आपको निकालने की ज़रूरत है अपने अंदर से। किसी भी चीज़ को इनसिक्योरिटी किसी से, ये तब होता है जब हम अटैचमेंट होता है और हमें किसी चीज़ से अटैच नहीं होना। आपको एक मैसेज मिल रहा है कि हमें किसी चीज़ से अटैच नहीं होना है, ठीक है, और ऐसे लोग से दूर रहना है जो एरोगेंट हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं आपके आसपास जो आप नहीं चाहते वो आपसे करवाना चाह रहे हैं, तो इन चीज़ों से क्या करना है, सतर्क रहना है। बाकी आपसे कहा जा रहा है अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, आपके लिए सक्सेस आ रही है, जो भी आप चाह रहे हो आपका फुलफिल होते हुए दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सक्सेस मिलते हुए दिखाई, जो काम करोगे उसके लिए सक्सेस मिलते हुए दिख रही है। और मुझे यहाँ पे गाइडेंस भी आपको मिलते हुए दिख रही है, मैंने स्पिरिचुअल गाइडेंस, आप में से कुछ लोग स्पिरिचुअल लाइफ की ओर बढ़ सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी की ओर बढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्रोटेक्शन आ रहा है आपके लिए, गाइडेंस आ रही है आपके लिए, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर आपके लिए। कार्ड्स प्लीज़ गाइड। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई तो ऐसा डिसीजन या तो आप नहीं ले पा रहे हो, या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको कह रहे हैं ये करो वो करो ऐसा करो वैसा करो, और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या चुनना चाहिए। यहाँ अगर एक बात कही जाए तो आप अपने दिल की बात नहीं सुन पा रहे हो। यहाँ पर कुछ ऐसा है जिसमें आप फंसे हुए हो, जगल कर रहे हो, लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या बेस्ट है, या फिर आप जो ट्रुथ है ना उसको नहीं देख पा रहे हो, सच नहीं देख पा रहे हो। जैसे कि मैं कहूँगी कुछ लोग को सेल्फ डिल्यूजन खुद को लेके कि यार मैं तो अच्छा हूँ ही नहीं, या मैं तो अच्छी नहीं हूँ, या तो मैं कभी कुछ कर ही नहीं सकती लाइफ में। कभी-कभी ऐसा पीरियड आ जाता है, ऐसा मोमेंट आ जाता है कि इंसान को ऐसा लगता है कि वो कुछ नहीं कर सकता, इस तरह का समय हो जाता है कभी-कभी। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कुछ तो ऐसी प्रॉब्लम है जो आपको रात में सोने नहीं दे रही, आपको परेशान करके रखी है, या कोई पर्सन हो सकता है या कोई पार्टनर हो सकता है, कुछ तो ऐसा है जो आपको परेशान कर रहा है, या कोई आपको ऐसा कह रहा है तुम ये करो तुम वो करो, ठीक है, और आपको नहीं समझ आया मुझे क्या चुनना है, मेरे लिए क्या अच्छा है, ठीक है। तो कुछ इस तरह की कंडीशन यहाँ पे बनती हुई मुझे आपके लिए दिखाई पड़ रही है। बट जैसे कि मैंने कहा कि शायद लोग आपसे कह रहे हैं ये करो वो करो, ऐसा है वैसा है, और आप परेशान हो, आपको नहीं समझ में आ रहा मेरे क्या बेस्ट है। कोई चीज़ है जो परेशान कर रही है, रातों को सोने नहीं दे रही है, रात में आप सही से सो भी नहीं पा रहे हो, आपकी स्लीप साइकिल भी शायद डिस्टर्ब हो गई है इन सब चीज़ों की टेंशन बहुत ज़्यादा आपने किसी चीज़ की ले रखी है। दूसरा, कोई चीज़ तो है जो सच है आपको मैंने कहा नहीं पता है अपने आप को लेके, कहीं ना कहीं आप अपने आप को कम आंक रहे हो, इस वजह से भी कहीं ना कहीं ये चीज़ आप देख रहे हो लाइफ में। बट अब मुझे नेक्स्ट जो दिख रहा है, आप वही करोगे, चॉइसेस बहुत होंगे, ठीक है, आप वही करोगे जो आप करना चाहते हो, और अपने गोल को अचीव करने के लिए अपनी चीज़ों को जो पाना चाहते हो लाइफ में, कुछ भी हो, उस चीज़ के लिए आगे बढ़ोगे, दौड़ोगे, मतलब मेहनत है उसमें, मैं देख रही हूँ आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है, उसके लिए फाड़ के रख दोगे, मतलब लाइक मुझे चाहिए तो मैं करके दिखाऊंगा, मैं, मैं कुछ भी करूँगा, ठीक है। ऐसा ये जोश जुनून मैं आपके अंदर देख रही हूँ उस चीज़ को करने के लिए। दूसरा यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कुछ लोगों के लिए बहुत सारे ऐसा है कि बहुत, अ, बहुत ऑप्शन है या बहुत एक्सपीरियंस, मतलब अलग-अलग टाइप के एक्सपीरियंस आगे आने वाले समय पे आप लेने वाले हो। ऐसा लग रहा है कि अभी तक कहीं बंद, बंद थे बट अब कंफर्ट जोन से बाहर आ रहे हो, ये भी कुछ लोगों के लिए मैसेज मुझे दिखाई पड़ रहा है। हम्म, ऐसा लग रहा है कि आप शिकार करने निकल रहे हो। आप देख रहे हो एक चीज़ आपने नोटिस की यहाँ पे और यहाँ पे, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे शिकार पे निकलना, मतलब आप अपने गोल को एकदम अचीव, मतलब हंट करने जा रहे हो, ठीक है, ऐसा दिखाई पड़ रहा है मुझे। आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ थी, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ और बहुत सारे ऑप्शंस आपके लिए ओपन है और बहुत सारे डोर्स आपके लिए ओपन हो रहे हैं, ये भी मुझे आपके लिए दिखाई पड़ रहा है। ओके, आपके लिए एक एंडिंग है यहाँ पर, कोई चीज़ ऐसा है, कोई फेज़ आपका है जो एंड हो रहा है और वो आपकी वजह से एंड हो रहा है, क्योंकि अब आपने या तो खुद पे वर्क करना शुरू कर दिया है, या तो मैं देख पा रही हूँ कि आप अपने लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हो या उस चीज़ के लिए मेहनत कर रहे हो। अपने ऊपर भी कुछ आप में से कुछ लोग काम कर रहे हो और अपने करियर के लिए भी काम कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, जिसकी वजह से आप अपने लाइफ में अभी जो चीज़ थी ना, जो अभी सबसे पहले कार्ड आपने देखा था डार्कनेस वाला, नहीं समझ में आ रहा क्या करे, या स्लीपलेस नाइट है, कोई चीज़ को लेके परेशान है, वो सब एंड हो रही क्योंकि आप यहाँ जागरूक हो रहे हो, आपको पता है, अब मेरा आपका विजन क्लियर हो रहा है। क्योंकि देखिए आपका कार्ड ये था, विजन क्लियर हो रहा है कि मुझे क्या चाहिए और लाइफ से मुझे जो चाहिए मैं उसके लिए काम करूँगा, मैं सिर्फ उसी पे फोकस करूँगा जो मुझे चाहिए। तो आप उस चीज़ के लिए आगे बढ़ रहे हो और जो चीज़ नहीं चाहिए वो एंड हो रही है आपके लाइफ में, ठीक है। यहाँ एक एंडिंग दिखाई दे रही है, वो भी आपकी वजह से हो रही है ये एंडिंग, क्योंकि अब आप मेहनत करने वाले हो, आपको पता है मुझे लाइफ में और लाइफ से क्या चाहिए। यहाँ पर यहाँ मैं देख रही हूँ जो सफ़र है ना आपका बहुत आसान नहीं रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे आप अकेले रहने वाले हो, अकेले अकेले का मतलब ये नहीं कहूँगी सिर्फ अकेले कि ऐसे वाला अकेले कि आप, अ, लोग ही नहीं हैं आसपास, ये कहूँगी कि, अ, कह सकते खुद को देख रहे वाले उस समय पे, खुद को क्या चाहिए, खुद को क्या करना है, मेरे अंदर क्या पोटेंशियल है, वो आप देख, देख रहे हो यहाँ पर। दूसरा बहुत सारे थॉट्स, बहुत सारे थॉट्स यहाँ सोचते हुए समझ नहीं आ रहा कि क्या करना है, कैसे करना है, प्लान कर रहे हो, स्ट्रैटेजीज बना रहे हो, लाइफ में कैसे आगे बढ़ना है, ठीक है। अगर मैं कहूँ तो अगर कोई रिलेशनशिप वाला चक्कर भी है आपका, तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आप एंड कर रहे हो अपनी, देखिए या तो आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने रिलेशनशिप को, उस चीज़ को एंड करके या तो उसमें से मूव ऑन करके अब अपने करियर पे ध्यान देने वाले हैं, या कुछ लोग मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप अपने रिलेशनशिप पे फिर से वर्क करोगे और जो भी आप लोग के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग हुई अब इसको वहीं कट करके कि अब मुझे फिर से इसमें एक न्यू शुरुआत, न्यू बिगनिंग करते हुए फिर से उस चीज़ पे मेहनत करते हुए दिखाई पड़ रहे हो। दूसरा यहाँ पे आ, हम्म ओवर थिंकिंग, ओवर थिंकिंग, अकेले और बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं, मैं यहाँ देख रही हूँ। बहुत ज़्यादा चीज़ें आपके दिमाग में चल रही है, बहुत ज़्यादा सोच रहे हो। मैं इतना कहूँगी सिर्फ आपको ऐसे नहीं बैठना कि मैं अकेले बैठा हूँ बस सोचता रहूँ सोचता रहूँ, नहीं। मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि आपको कुछ और चीज़ें, कोई एक्टिविटीज़ भी करनी चाहिए जिसमें आपका दिमाग सिर्फ ऐसे बैठ के सोचता है। जब हम ऐसे बैठ के सोचने चलते हैं ना, पास्ट में घूम रहे होते हैं, फ्यूचर में घूम रहे होते हैं, हम प्रेजेंट में नहीं रह रहे होते। कोशिश करिए कि हम जितना हो सके प्रेजेंट में रहें, ठीक है। और यहाँ पे एक एक्शन भी आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अगर आप लोग वेट कर रहे थे, किसी पार्टनर के साथ सेपरेशन में थे, तो वो पार्टनर अब आपके लिए मैसेज या कॉल कर सकता है, क्योंकि वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहा है यहाँ पर, ठीक है। आपके लिए ये मैसेज भी है। ओके, अगर आप हर्ट थे, आपकी एक्सपेक्टेशन टूटी है, आपको पेन मिला था पास्ट में, मैं यहाँ देख रही हूँ वो चीज़ें बैलेंस हो रही हैं आपकी, ठीक है। जो चीज़ आपने खो दी थी ना, अपने अंदर का बैलेंस, जब इंसान हर्ट होता है वो बैलेंस चला जाता है, उसे नहीं समझ में आ रहा लाइफ में क्या हो रहा है, इन अपनी अपनी रियल अभी सिचुएशन को मैं कैसे हैंडल करूँ, ठीक है। वो वो उस हालत में ही नहीं होता उस समय पे जब वो इस चीज़ से गुजर रहा होता है। बट अब जो ये आपका समय है, आप सन सन ये डार्कनेस एंड ये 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 ऊर्जा देख रहे हैं आप, चमकती सी रोशनी कह सकते हैं, सन मून तो यहाँ है ही है। तो यहाँ पर आपके लिए बैलेंस आता हुआ दिख रहा है, आपके इमोशंस में भी बैलेंस आता हुआ दिख रहा है, जो कि इमोशंस यहाँ हिल जाते हैं एकदम से, हम देख सकते हैं, तो वो बैलेंस आपके लिए आता हुआ दिख रहा है। और ये कार्ड जो आपके लिए मुझे दिखा रहा है द मैजिशियन, मैंने आपसे क्या कहा था, मेहनत आप कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। मैं देखिए बहुत जल्दी जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो वो आपको मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, बहुत जल्द वो आपके पास आना है, या फिर जो जो चीज़ के लिए आप मेहनत कर रहे हो कह सकते हो उसका फल मुझे आपके लिए मिलता हुआ दिखाई पड़ा है यहाँ पे। तो ये थे आपके मैसेजेस। अगर आपको अच्छे लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you. Hello February, आइए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर, क्या होने वाला है आपके लिए ख़ास। हाउस, ओके, सर्विस, हम्म, आइए देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं। Shield, okay, younger woman, older woman, क्या बात है, यंगर वुमेन ओल्डर वुमेन दोनों ही आ चुके हैं यहाँ पर। Okay, tiger, गुड फॉर्चून, ठीक है। यहाँ पे हाउस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला। आप में से कुछ लोग अपने शायद घर जा रहे हो, ठीक है, अगर दूर रहते हो तो, या घर की याद आ रही है, घर में कोई बहुत बड़ा डिसीजन यहाँ लेना हो सकता है, या तो यहाँ पे दिख रही है शायद घर की जिम्मेदारियाँ आप पर आने वाली है। यहाँ पे ऐसा ये भी दिख रहा है कि आप में से कोई लोग ऐसे भी हैं जो घर का काम कर सकते हैं, मतलब, अ, अगर बोला जाए तो स्टेट का काम भी कर सकते हैं यहाँ पर। और ऐसा भी दिख रहा है कि यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है मदद, आप जितनी मदद करोगे उतना आपके लिए अच्छा है। यहाँ पर सिर्फ घर की नहीं, घर में ही लोगों की नहीं, यहाँ पे अगर आपको लगता है कि कोई ज़रूरतमंद है, मैं किसी की मदद कर सकता हूँ, या कोई आपके पास आ रहा है कि मदद कर दो यार, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे आपको उनकी हेल्प करनी चाहिए। ये बजाय कि आप अभी अपना काम देख रहे हो कि नहीं यार मैं तो बिज़ी हूँ, मैं अभी नहीं कर सकता। अगर ये करोगे तो मुझे लगता है आपके लिए थोड़ा सा ये रहेगा कि आप कभी जब प्रॉब्लम में आओगे तो वो पर्सन भी आपको ऐसे, ऐसे ही किनारा करने वाला है। तो कोशिश करिएगा इस समय पे आप अगर कुछ किसी की मदद कर सकते हो, अच्छा स्पेशली यहाँ पे हाउस आया है तो मैं कहूँगी घर वालों को शायद अभी आपकी ज़रूरत है, या इम्पोर्टेंस मतलब आपको, या फिर आपको संभालने को दी जा सकती कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ये भी मैं आपके लिए देख रही हूँ। और जितना भी आप अपने घर वालों से जुड़ोगे, उनकी मदद करोगे, तो उतना आपके लिए यहाँ पे मैं अच्छा देख रही हूँ। एक जॉब मुझे आते हुए दिख रही है, आपके घर में शायद किसी की जॉब लग सकती है, आपकी जॉब लग सकती है, ठीक है। घर में कोई हैप्पीनेस, घर में कोई इवेंट होने वाला है, आपके लिए घर बहुत मेन रोल अदा कर सकता है यहाँ पे। और हाउस, घर में ही शायद अभी कोई प्रॉब्लम शायद चल रही है और शायद वो बॉन्ड, बॉन्डिंग एक दूसरे में अगर आपस में नहीं बन पा रही है तो मुझे लग रहा है कि शायद आप ही कुछ इनिशिएट कर सकते हो और चीज़ें सब में आपस में सही कर सकते हो, ठीक। यहाँ पे, अ, मैं कहूँगी शील्ड आया है तो आपको डिफेंड करने की ज़रूरत है खुद को। अब कुछ मैसेज आपके लिए कोई स्टोरी बना रहे हैं कि फोर्स वर्किंग अगेंस्ट यू, तो कोई है जो आपके अगेंस्ट काम कर सकता है, आपको कहा जा रहा है अपने आप को डिफेंड करो। ये कोई यंगर वुमेन भी हो सकती है, कोई ओल्डर वुमेन भी हो सकती है, जो एक कहानी मैसेज दे रहा है मैं उसकी बात करूँगी। बट यहाँ पे आप नहीं हारोगे क्योंकि गुड फॉर्च्यून आया है, आपकी जीत है। And doing something risky, taking a chance, आपसे कहा जा रहा है रिस्की काम करो, चांस ये नहीं कि आप खेल रहे हो सेफली, हम्म, आपको रिस्क भी लोगे तो शायद इसमें भी गुड फॉर्च्यून है। आपसे कहा जा रहा है रिस्क लो, ठीक है। ये नहीं कि हम, हम किसी को हर्ट नहीं करेंगे या कोई अब मुझसे ज़बरदस्ती, अ, कोई काम कराना चाहे वो काम करा रहा है तो ये नहीं। अगर आपको लगता है कि, अ, यहाँ पे मुझे बोलना चाहिए और मेरे बोलना सही होगा तो आप ज़रूर करो, अपने लिए एक्शन लो, ठीक है। ये एक बात हो गई जो स्टोरी टेलिंग यहाँ पे हो रही है। दूसरा, अब मैं ऐसे बता दूँ कि कोई यंगर वुमेन आपकी लाइफ में कोई बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकती है, आपकी छोटी बहन भी हो सकती है, ठीक है। या आप, अ, मेल देख रहे हैं और आप एज में बड़े हैं तो ये आपकी कोई पार्टनर भी हो सकती हैं शायद, ठीक है। तो ये कोई पर्सन हो सकता है, आपकी किसी की बेटी भी हो सकती हैं, ठीक है। आप में से तो यहाँ पे ये कोई यंगर वुमेन हो सकती है जिनको आप जानते हैं अपने लाइफ में, यंगर वुमेन, ये आपके कोई रोल अदा कर सकती है इंपॉर्टेंट।
ओल्डर वुमेन भी आपकी लाइफ में कोई रोल ऐसे ही, जैसे कि एक यंगर वुमेन, ये आपकी माँ हो सकती हैं, किसी की सास हो सकती हैं, ठीक है, ये कोई भी हो सकती हैं, ग्रैंड माँ हो सकती हैं कुछ लोगों के लिए, ये कोई भी है, लेकिन कोई रोल अदा करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई पड़ रही हैं। आपके लिए कह सकते हैं अच्छा समय शुरू हो रहा है और हमेशा आप अपने आप को डिफेंड करना है, आपको किसी को अटैक नहीं करना। देखो अगर फैमिली में भी कोई प्रॉब्लम या रिलेटिव्स के साथ कोई प्रॉब्लम, जो कि हाउस भी आया है, मैं कहूँगी आप कभी भी अटैकिंग मोड में मत रहना कि आप किसी ने कुछ बोला और आपने उसको रिप्लाई किया ये वो, नहीं, आप अपने आप को डिफेंड करने वाली बातें कर सकते हो, लेकिन किसी को अटैक नहीं करो कि आपने ऐसा किया ये किया, ब्लेम नहीं करना है किसी को। फोर्स वर्किंग, देखिए कुछ बुरा अगर हो रहा है तो उसे होने दीजिए, उसे होने दीजिए। आप सेफ हो, गुड फॉर्च्यून आपके लिए है, अच्छा समय आपके लिए, और आपको कैसे डिफेंड करना है ये बता दिया गया है कि हमें इस समय पे डिफेंड करना है खुद को। बाकी जो भी इंसान अपना कर्मा बना रहा है वो कर्मा बना रहा है, उसका फल भी उसको मिलेगा, जस्टिस भी, भी होता है यहाँ पे, ठीक है। और आपसे कहा जाए लाइफ में थोड़ा रिस्क लो, शायद लाइफ में आप रिस्क लोगे ना तभी आप, अ, कुछ अच्छा लाइफ में कर पाओगे, क्योंकि रिस्क कहते हैं जहाँ रिस्क होता है वहाँ गेन भी होता है। हाँ, लॉस होने का भी चांसेस होता है, लेकिन गेन प्रॉफिट होने का भी बहुत चांसेस होता है, ठीक है, और ज़्यादा प्रॉफिट होने का चांस होता है वहाँ पे, ठीक है। कंफर्ट जोन में रहते तो आप बस एवरेज एवरेज चलते हो, लेकिन खेलने को कहा जा रहा है आपसे, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क से खेलने के लिए आपसे कहा जा रहा है। लाइफ में आप इसको कैसे भी ले सकते हो। आइए देख लेते हैं और भी मैसेजेस आपके लिए क्या हैं। ओके, सेवन ऑफ वैंड्स आया है आपके लिए और आया है नाइट ऑफ सोर्ड्स। आइए देख लेते हैं। देखो मैं इतना कहूँगी, अगर आप पे जैसे कि मैंने कहा कि कोई अटैक कर रहा है, मतलब आपको कोई कुछ बोल रहा है ये वो ऐसा वैसा कुछ भी, ठीक है, कुछ भी, या कोई आपके लिए कुछ अगेंस्ट कुछ प्लान कर रहा है, यहाँ पे सबसे पहले अपने ऊपर विश्वास रखना है और काम होके बैठना है, ठीक है। आप जितना काम रहोगे उतना आपके लिए अच्छा है, ठीक है। और दूसरा मैं कहूँगी आपको सिर्फ प्लानिंग नहीं करना लाइफ में, जैसे कि मुझे ये चाहिए मुझे वो चाहिए, लेकिन आपसे कहा जा रहा है कि आपको एक्शन भी लेना है यहाँ पर। और मैं ये कहूँगी कि दूसरा, अगर आपको किसी को मुँह तोड़ जवाब देना है ना, तो मैं ये कहूँगी कि वो जल्दबाजी नहीं करना है। अगर सामने वाला बोल रहा है ना, बोलने दो, बोलने दो, वन लाइन में एक, एक लाइन बोलो और सामने वाले का मुँह बंद करो। पर ये नहीं कि आप कुछ गलत बोल रहे हो, नहीं, वो बोलना भी ऐसे वन लाइन बोल के मुँह तब बंद किया जाता है कि सामने वाले के पास कोई जवाब ना बचे, ठीक है, ऐसे। और दूसरा मैं, मैं देख रही हूँ कि आप भी ऐसा नहीं हो कि सामने वाले को वो बोल रहा है बोल रहा है और आप चुप चुपचाप बैठे रहोगे, नहीं, ये एक एक्शन देख रहे हैं, नाइट ऑफ सोर्ड्स है, आप भी जवाब दोगे और एक बहुत ही अच्छा जवाब दोगे, मैं देख रही हूँ, ठीक, ये भी मुझे आपके लिए नज़र आ रहा। दूसरा, आपके करियर में या आपके लाइफ में कह लो जो भी है, ठीक है, चाहे लव लाइफ हो करियर है जो भी है, उसमें मैं देख रही हूँ आप एक्शन लेते हुए आगे बढ़ते हुए और उन जो भी आपका टारगेट है, गोल है, जो भी कह लो, उसको अचीव करते हो। और यहाँ पे आप सामने वाले पे डिपेंड नहीं हो कि ये सामने वाला कैसा है, वो क्या कर रहा है, वो जो करेगा वो मैं करूँगा, है ना, ये वाला चक्कर नहीं है। मुझे क्या करना है लाइफ में मेरे, आप उस पर ध्यान देते हुए मुझे दिखाई पड़ रहे हो। Five of pentacle and nine of cups. Financial problem थी तो वो ख़त्म होते हुए दिखाई पड़ रही है। आपकी कोई विश फुलफिलमेंट दिखाई पड़ रही। यहाँ पे एक मैसेज और मिल रहा है कि अगर आप कहीं ना कहीं डीमोटिवेट हो गए थे लाइफ से, या कोई ऐसा हो गया था कि मेरी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा था, अगर कुछ अच्छा नहीं चल रहा था तो अब अच्छा चलेगा। और अगर आपने कहीं ना कहीं अपनी वो अपनी स्ट्रेंथ खो दी थी, वो स्ट्रेंथ आप पाते हुए वापस यहाँ दिखाई पड़ रहे हो। दूसरा मैं कहूँगी अपनी पोटेंशियल, अपनी वर्थ समझते हुए दिखाई पड़ रहे हो। शायद आपने यहाँ पे जैसे अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खो दी हो, पर यहाँ पे वो गेन करते हुए मुझे दिखाई पड़ रहे हो आप, ठीक है। The empress and six of pentacles, मुझे ऐसा लग रहा है कोई आपकी तरफ अट्रैक्ट हो सकता है, आपको कमिटमेंट दे सकता है यहाँ पर, ठीक है, आ, आपको अपना दिल दे सकता है यहाँ पे, यहाँ साफ साफ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि आप भी the empress की ऊर्जा ही, चाहे आप कोई भी हो, मेल हो या फीमेल हो, मैं देख रही हूँ कोई आपकी तरफ आ सकता है। लेकिन अगर मेल्स आप देख रहे हो, थोड़ा सा स्पेसिफिक हो जाए तो आप भी मतलब किसी, किसी ऐसी कोई इम्प्रेस मतलब सॉरी एम्प्रेस को अपना दिल दे सकते हो यहाँ पे। वो आ, वो आपको कोई ऐसा पार्टनर मिल जाएगा कि ऐसे ही वो इस तरह आपके जीवन में आएंगे कि लगा आपको लगेगा कि ये पर्सन से अच्छा और कोई नहीं हो सकता। क्योंकि ये जो the empress होती है ना, इनके दिल बहुत ही अच्छा होता है, वो दिखने में बहुत अट्रैक्टिव, बहुत सुंदर होती हैं। तो आप उनको अपना मतलब कमिटमेंट दे सकते हो, उनको अपने दिल दे सकते हो, अपनी फीलिंग्स बता सकते हो। और वुमेन्स आप देख रहे हो तो आपको भी कोई अपनी फीलिंग्स बता सकता है यहाँ पर आकर और अपना दिल दे सकता है यहाँ पे आके, ये भी नज़र आ रहा है। हम्म, आप कुछ क्रिएट करोगे, ठीक है, आप अपने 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 से कुछ क्रिएट करोगे, अपने लाइफ में कुछ बनाओगे, या फिर जैसे आपने कुछ हार्डवर्क किया, कोई काम किया, उसका रिजल्ट मिलते हुए मुझे, मुझे दिखाई पड़ रहा कि कोई आपने मेहनत की, कोई काम किया, कुछ भी काम, छोटे से छोटा काम, बड़ा से बड़ा काम, लेकिन जैसे आपने किया तो उसकी अप्रिशिएशन मिलना या कोई रिवार्ड मिलना, कुछ तो आपको यहाँ पे मिलता हुआ मुझे दिखाई पड़ रहा है। The hierophant, okay, यहाँ पे आपके लिए आ, ऐसा दिख रहा है कि कोई डोर जैसे क्लोज़ हो गया था, या फिर हमें रास्ता नज़र नहीं आता ना, जहाँ पे हम सरेंडर टू द गॉड कर देते कि हमें नहीं पता, अब इस चीज़ को मैं तो हैंडल नहीं कर पा रहा, ये सिचुएशन को हमने ईश्वर के हाथ में छोड़ दिया कि अब वो संभाले। तो यहाँ पे मुझे आपके लिए डोर ओपन होते हुए दिख रहे हैं, आपके लिए वो ईश्वर सीढ़ियाँ कहते हैं बना देते हैं, ठीक है, वो डोर आपके लिए खोल देते हैं। तो वो कुछ आपके लिए ऐसा करते हुए मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। आपसे कहा जा रहा है ठीक है, अगर कोई सिचुएशन में हो तो सरेंडर टू द गॉड करो, या आप न्यू बिगनिंग करते हुए, कुछ नया सीखते हुए, ठीक है। जॉब के बारे में मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग यहाँ जॉब लग सकती है, गवर्नमेंट जॉब यहाँ पे मैं आपके लिए देख रही हूँ, अगर कोशिश कर रहे हो तो यहाँ पर है, ठीक। ये भी दिख रहा है अगर लव लाइफ की बात भी है तब भी अगर आपके लिए डोर्स क्लोज हो चुके थे तो अब वो डोर्स ओपन हो रहे हैं यहाँ पर, ठीक। कोई पर्सन आपके लाइफ में आ सकता है यहाँ पर।
यहाँ मैं देख रही हूँ टू ऑफ कप्स, तो कोई तो आपका साथ दे रहा है यहाँ पर, कोई साथ निभा रहा है, कोई सपोर्ट करना चाहता है आपको, ठीक है। कोई, अ, स्पेशली अगर जिस तरह से ये कार्ड आया तो मैं अगर एज अ फीमेल की बात करूँ तो कोई मेल पर्सन आपको यहाँ पे सपोर्ट करना चाहता है, यहाँ पर, अ, आपका साथ निभाना चाहता है यहाँ पर, ये भी दिख रहा है। हम्म, अब मेल फीमेल भी हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ दो हाथ हैं, हम ऐसे जेंडर स्पेसिफिक नहीं, बट जो दो कार्ड आए मैंने उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो ये मेल फीमेल दोनों के लिए है कि कोई पर्सन आपके लाइफ में आना चाहता है, मे बी ये शायद एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई हो सकते हैं आपके लिए। और अगर कम्युनिकेशन बंद था आप दोनों के बीच तो कम्युनिकेशन शुरू हो सकती है, बट मे बी शायद वो थोड़ा सा, अ, कह सकते हैं कि कोई पर्सन आपको शायद आप जानते हो, वो थोड़ा सा रूडली अभी बिहेव कर रहा है, थोड़ा कोल्ड दिखा रहा है, बट वो भी कहीं ना कहीं आपका साथ चाहता है, ठीक है। जो बहुत कोल्ड दिखाते हैं ना कि मैं तो कोल्ड, मैं ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं करता ये वो फीलिंग्स वगैरह, अगर कोई ऐसा लड़के को आप जानते हैं, मतलब कोई पर्सन को आप जानते हैं, तो वो, वो लेकिन आपका साथ चाहता है, वो कोल्ड बाहर बाहर से दिखा रहा है, उसे एक्सप्रेस करना नहीं आता, वो बोल नहीं पाता, लेकिन कुछ इसके हिडन फीलिंग्स हैं, ठीक है। यहाँ पर आइए देखते हैं द चैरियट। मैं देख रही हूँ जो भी चीज़ें अब आपको सर्व नहीं करती ना, अब आप उन्हें छोड़ के आगे बढ़ रहे हो, रोशनी की तरफ बढ़ रहे हो। और अब आपकी लाइफ में ना ये जो दो घोड़े देख रहे हो ना, पहली बात तो मुझे यहाँ पे आपके लिए सोलमेट रिलेशनशिप भी दिख रहा है, ठीक है। दूसरा, आपकी लाइफ में बैलेंस आता हुआ और आपकी लाइफ के जो ऑब्स्टेकल्स हैं वो सब खत्म हो रहे हैं और अब आप भाग रहे हो, आगे बढ़ो लाइफ में, ठीक है। और बहुत तेज़ी से आपकी लाइफ की गाड़ी अब आगे बढ़ेगी। तो ये थे आपके मैसेजेस। अगर आपको अच्छे लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू फॉर जिन्होंने मार्च चूज़ किया था, ये देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Wealthy man, okay, wealthy man, okay, positive approach, feather, okay, four leaf clover, okay.
Carriage. हम्म, तो आपके लिए यहाँ पे मुझे मैसेजेस दिख रहे हैं। पहले तो वेल्दी मैन से शुरू करते हैं। आपके लिए वेल्दी मैन का कार्ड आया तो मैं देख पा रही हूँ आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो अपने फाइनेंसेस को लेके, अच्छी जगह मुझे इन्वेस्टमेंट करते हुए दिखाई पड़ रहे हो यहाँ पर। <coughs> एक्सक्यूज़ मी, यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आप में से कुछ लोग ऐसा भी है कि आ, पैसों पे ध्यान दे रहे हो, बहुत ज़्यादा मनी माइंडेड हो गए हो, आ, जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कह सकते हैं कमाने का मन है आपका, यहाँ पे ये भी दिख रहा है। दूसरा, आ, अगर फीमेल्स आप देख रहे हो तो मैं आपके लाइफ में कोई वेल्दी मैन आता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और फीमेल सिर्फ मैं नहीं कहूँगी कि आपके लिए वेल्दी मैन आ रहा है, मैं कहूँगी आप भी वेल्दी मैन बन सकते हो। कहते हैं ना हैंडसम सैलरी, राइट, जो अब वो तो कोई भी कमा सकता है, हैंडसम सैलरी बहुत अच्छी अमाउंट को कहते हैं, तो इसमें भी हम वेल्दी मैन कह सकते हैं, उसमें ज़रूरी नहीं कि वुमेन्स जेंडर स्पेसिफिक हो गया। तो मैं देख रही हूँ कि आप भी यहाँ पे पैसे कमाने के बारे में, अपने करियर पे एकदम फोकस, मैं ये एनर्जी आपकी देख पा रही हूँ यहाँ पर। मेल्स तो मैंने कह ही दिया है कि मतलब फीमेल को तो ये मैंने बोल दिया कि शायद आपके लाइफ कोई वेल्दी मैन भी आ सकता है, कोई म, आ, कोई बहुत ज़्यादा मनी माइंडेड मैन भी आपकी लाइफ में आ सकता है, लॉजिकल पर्सन भी आ सकता है। और यहाँ पे मैं ये देख रही हूँ कि अगर आप मेल हैं तो मुझे दिख रहा है कि आपका पूरा फोकस, जैसे कि मैंने कहा, फाइनेंस की तरफ रहेगा और बहुत जल्दी जल्दी कैसे हमें रिच बनना है इसकी तरफ आपका ध्यान रहने वाला है बहुत ज़्यादा। बट मैं ये कहूँगी कि अगर ये आपका सपना है और आप चाह रहे हो ये करना, और हो सकता है कि आने वाले समय में आप बहुत अच्छे फाइनेंस हो, आपका फाइनेंस अच्छा हो जाए, काफ़ी स्टेबल हो जाए और आप अच्छी अर्निंग्स आपकी हो जाए, ये होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आपका बैंक बैलेंस अच्छा होता दिख रहा है। पॉजिटिव अप्रोच यहाँ पे जो भी है लाइफ में, ठीक है, इसको लेके पहले मैं कनेक्ट करूँगी, उसके बाद इसको अलग से भी एक्सप्लेन करूँगी। तो पहले मैं कहूँगी जब तक आप वो चाहते हो ना वो चीज़ आपके अचीव करो, आपको पॉजिटिव अप्रोच लेके चलना होगा लाइफ में, ठीक है। ये मत कभी सोचना कि ये कैसे होगा, अगर ये नहीं हुआ तो, ठीक है, अगर ये सब सोचोगे तो कभी नहीं। अगर कोई चीज़ चाहिए, जैसे कि इंसान को रिच बनना है, तो बस उस पर फोकस करो, मुझे रिच बनना है, ये कैसे होगा। लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि आप इलीगल काम करो, लीगल काम करो, पर मेहनत करो और उस चीज़ के लिए काम करते रहो, एक्शन लेते रहो अगर कोई चीज़ चाहिए तो, ठीक है। पॉजिटिव थिंकिंग रखो उस चीज़ के लिए कि मुझे ये चाहिए, मैं बनूंगा, मैं बन के रहूँगा, मैं दिखा दूंगा सबको, ठीक है। ये एक आपके अंदर फायर और पैशन उस चीज़ को पाने का होना चाहिए, ठीक। पॉजिटिव अप्रोच की बात करेंगे, लाइफ में हमेशा ही हमें पॉजिटिव अप्रोच लेके चलना चाहिए। आपको कहा गया है, हो सकता है कोई नेगेटिव थॉट्स आपको अफेक्ट कर रहे हैं और जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। मैं यही कहूँगी कि लाइफ में कोई भी सिचुएशन हुई है ना, आपको क्या ये सोचो कि मुझे सिर्फ ग्रो करना है। मुझे आपको वो जो चीज़ें पास्ट में हो जाती है ना, आपको आपको ग्रो नहीं करने देती, आपको नीचे की तरफ खींचती है, ठीक है। और आपको क्या करना है लाइफ में, ग्रो करना है। तो उन चीज़ों से आपको कट ऑफ करना पड़ेगा, उन चीज़ों को आप छोड़ना पड़ेगा जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही, पीछे की ओर खींच रही हैं, आगे नहीं बढ़ने, बढ़ने दे रही है। पर आपका मेन मोटिव क्या है, ग्रो करना। मुझे लाइफ में ग्रो करना है। और जब तक पी-, पीछे पास्ट के बैगेज को छोड़ोगे नहीं, आप लाइफ में ग्रो नहीं कर पाओगे। चाहे वो कितना ही अच्छा इंसिडेंट क्यों ना हो, चाहे कितना ही बुरा इंसिडेंट क्यों ना हो, अगर आप उसको रील को चला रहे हो दिमाग में तो आप ग्रो नहीं कर सकते। और मैं कहूँगी कि, अ, पॉजिटिव अप्रोच ही लेके चलना, मतलब जितना हो सके पॉजिटिव रहो चीज़ों को लेके, अपने आप को पॉजिटिविटी, पॉजिटिव करने की कोशिश करो। नेगेटिव थॉट्स अगर बहुत आते हैं तो मेडिटेशन करना शुरू करें आप, ठीक है। अब मैं यहाँ पे पहला कार्ड आप करूँगी broken bridge, unsuccessful outcome to a problem. हो सकता है कि आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम आई हो जो कि, अम, अब मैं यहाँ पे देख रही हूँ आपका कोई प्लान बिगड़ गया, ठीक है, प्रॉब्लम आ गई, हम सोच रहे थे ऐसा ऐसा हो और ये हो गया। देखो कभी भी लाइफ में इतना समझ लेना, जो होता है उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है, पहली बात तो ये। दूसरा, अगर ये प्लान ख़राब हुआ इसका मतलब तो आपको अल्टरनेटिव पे जाना चाहिए या दूसरा कोई प्लान बनाओ, ये चीज़ आपके लिए नहीं है, या आपसे कहा जा रहा है शायद दोबारा कोशिश करो क्योंकि आपने जो पहले किया था वो सही तरीका नहीं था, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं, ये अगर हुआ है इसके पीछे बहुत सारे रीज़न है। अब हमें ये नहीं देखना कि अरे ये तो हो गया इसी को लेके बैठ गए ना, ये चीज़ आपको यहाँ बताई जा रही है। दूसरा, समवन is behaving, behaving stupidly, अब ये आप भी हो सकते हो और ये कोई आपके लाइफ में भी हो सकता है, ठीक है। कभी-कभी हम भी बहुत अजीब तरीके से बिहेव करते हैं, हमसे भी गलतियाँ हो जाती हैं, हम इंसान हैं, हो जाती हैं गलतियाँ, ठीक है, हम उसी से तो सीखते हैं। तो हो सकता है कि कभी-कभी हम भी गलत बिहेव कर देते हैं, अजीब तरीके से बिहेव कर देते हैं, इट्स ओके। यहाँ पे someone you know is undependable and insincere, तो हो सकता है कोई जो स्टूपिडिटी कर रहा है, जो इनसिंसियर है, वो आप उससे डील करो। या तो मुझे कुछ लोगों के लिए एक मैसेज ये मिल रहा है, शायद आपने कोई ऐसी गलती की है जो कि मुझे ऐसा दिख रहा है कि वो शायद मतलब, आ, हो गई गलती, ये कह सकते हैं, या अपने पैर पे कहते हैं कुल्हाड़ी मार लेना, ठीक है। ये चीज़ आप में से शायद कुछ लोगों ने की है, सबसे रेजोनेट नहीं करेगी पर वो समझ रहे हैं जिनको ये मैं मैसेज दे रही हूँ की है। लाइफ में पॉजिटिव अप्रोच लेके आगे बढ़ो, गलती हो जाती है और गलती सबसे होती है, अपने आप को माफ़ करना सीखो, ठीक है। दूसरा, हो सकता है कि आपके आसपास कोई ऐसा कर रहा है, अगर आपको लगता है उसको सलाह देना चाहिए तो प्लीज़ दीजिए, और अगर आपको लगता है कि मेरे बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है, मत बोलो। सेल्फ रियलाइजेशन जैसी चीज़ें होती है, वो सेल्फ रियलाइज़ कर लेगा कि वो क्या गलती कर रहा है, कहाँ गलती कर रहा है, आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने कई बार कोशिश की और वर्ड्स आपके काम नहीं कर रहे हैं, आप इस इंसान को जानते हो, तो इट्स बेटर है कि आप चुप रहो और वो अपने आप समझेगा, ठीक है। कैरेज, a journey either physical और मेंटल, या तो आप ट्रैवल करने वाले हो या एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले हो, या आप मेंटल ही आप जर्नी में कोई जाने हो, कुछ बहुत न्यू होने लगता है आपके दिमाग में, कुछ बहुत देर तक बहुत समय तक चल सकती है कोई चीज़ें, ठीक है। दूसरा, Do, do not back down from opposition, show strength and fortitude. देखो सामने वाले से ना लड़ना डरना नहीं है कि पीछे हट जाओ, कि सामने कौन है भाई पीछे हट जाओ, डरना नहीं, डरना नहीं। हो सकता है शायद वो जो सामने वाला वही कुछ ऐसी इनसिंसियर चीज़ें कर रहा है, कोई स्टुपिडिटी कर रहा है, ठीक है, आपके लिए मैसेज आया है ये, तो फाइट करो। अपने लिए तो हमें लड़ना पड़ेगा, कोई और हमारे लिए कभी नहीं खड़ा होगा, ना कभी लड़ने आएगा, ना बोलने आएगा, हमें अपने लिए बोलना पड़ेगा। और आपको लगता है कि मुझे यहाँ पे बोलना चाहिए, ज़रूरत है, तो अपने लिए ज़रूर स्टैंड है। सामने से देखो डरना नहीं है, फाइट करना है। और कैसे फाइट करना है, सबसे पहला आपके लिए जो कार्ड आया था पॉजिटिव अप्रोच लेकर। जितना देखो नेगेटिविटी ना नेगेटिव आपके मुंह से निकले, ना नेगेटिविटी आप सोचो, ना नेगेटिव करो, ठीक है, पॉजिटिव अप्रोच लेके चलो। लेकिन अगर सामने वाला का दिमाग ठिकाने लगाना है तो लगाओ, लेकिन इन अ पॉजिटिव वे, ठीक है, अच्छे से लगाओ, मतलब हम्बल होके प्यार से, ठीक है। ग्रेट एंड गुड फॉर्च्यून, तो आपके लिए अच्छा समय आ रहा है, ठीक है, और ब्लेसिंग है एक तरीके की, तो ये आपका अच्छा समय कह सकते हैं शुरू हो सकता है। और वो सामने वाला जो पर्सन है ना वो भी हार सकता है, इसलिए आपसे कहा जा रहा है डरना नहीं है किसी भी। अब ज़रूरी नहीं सामने वाला कोई पर्सन ही हो, आपके सामने कोई सिचुएशन आ गई, उस सिचुएशन से भी आपको नहीं डरना, आपसे कह रहा फाइट करो, ठीक है। आइए देखते हैं क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। ओके, आप पार्टनरशिप में काम करने वाले हैं, हो सकते हैं यहाँ पर। अ, यहाँ पे, अ, हो सकता है कि, अ, कुछ लोग थर्ड पार्टी में काम कर रहे हैं, लाइक जैसे कि, अ, इसको मैं कैसे समझाऊँ, जैसे, अ, कोई बिजनेस वगैरह, या आप किसी फैमिली में जा रहे हो, जैसे जब शादी होकर कोई लड़की फैमिली में जाती है, ठीक है, तो वैसा भी मुझे यहाँ पे कुछ, अ, दिख रहा है कि ऐसा होते हुए भी कुछ दिख रहा है। कोई गुड न्यूज़, मैरिज की कोई गुड न्यू-, गुड न्यूज़ आ सकती है, करियर में कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, ठीक है। अगर आपके रिलेशनशिप किसी के साथ ख़राब थे, किसी भी पर्सन के साथ ख़राब थे, तो वो अच्छे हो सकते हैं। हीलिंग मुझे आते हुए दिख रही, पर्सनल आपकी खुद की हीलिंग भी आते हुए दिख रही है। अगर लाइफ में कुछ सही नहीं चल रहा था तो अब आपकी हीलिंग होते हुए भी मुझे दिखाई पड़ रही है। हेल्थ में कोई प्रॉब्लम थी तो हेल्थ भी आपकी अच्छे हुए दिख रही है, ठीक है। अगर कोई पर्सन, मुझे तो ये दिख रहा है साफ साफ आपकी तरफ आ रहा है, धीरे ही सही बट वो आपके बारे, आपके पास आ रहा है। अगर आप इस पर्सन को पहले से जानते हो, कोई है जिनके बारे में आप जानते हो कि ये पर्सन से आप डील कर रहे हो अपने लाइफ में, तो वो पर्सन आपके बारे में सोच रहा है और वो थोड़ा स्लो ही, मतलब वो उसके लाइफ में हर चीज़ स्लो ही है, आप समझ लो, मतलब चीज़ों को एक्सप्रेस करने में भी वो स्लो है, ठीक है। और उसको मतलब प्यार भी बहुत स्लोली स्लोली होता है, मतलब वो धीरे ही चलता है, वो मतलब बहुत ज़्यादा ही, अ, एक्सप्रेसिव कह लो बहुत ज़्यादा नहीं हो सकते, और आप हो सकते हो। और यहाँ पे टू ऑफ कप्स आ रहा तो आप हाथ मिलाते हुए उनसे, उम, यहाँ पे दिखाई दे रहे हो, आप दोनों एक होते हुए, वो आपको कोई न्यू पर्सन भी हो सकता है, कोई यहाँ पे न्यू पर्सन आ रहा है, आप सिंगल हो तो कोई न्यू पर्सन भी आपके लाइफ में आता हुआ देर आपका साथ देते हुए, मैंने मैरिज वाली बात कही भी थी यहाँ पर। ओके, मैं इतना कहूँगी, पहले जेंडर स्पेसिफिक नहीं कहूँगी यहाँ पर, क्योंकि क्वीन तो आई हैं, बट फिर भी ये मैसेज सबके लिए है। तो आपको स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत है अंदर से। और अगर जब सामने अपोजिशन है ना, ये कोई भी हो सकता है, कोई ऐसा भी हो सकता है जो बहुत अपना है, ठीक है, कोई अपना भी हो सकता है। यहाँ पे अपने इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल करो अगर अपनी फ़ाइट जीतनी है तो, क्योंकि हमारी लड़ाई अपनों से ही होती है, ठीक है, परायों से नहीं होती। स्ट्रेंजर्स से हमसे क्यों लड़ेंगे भाई, उनसे हमके क्या लेना देना, लड़ाई हमारी अपनों से ही होती है। तो इमोशंस को पहले अभी यहाँ पे साइड करो, कंट्रोल करो, ठीक है, अपनी चीज़ों को सरेंडर टू द गॉड करो और ना फाइट करो अपने लिए कि जो होगा देखा जाएगा, भगवान है मेरे साथ, वो देख लेगा, ठीक है, वो है, वो आपके लिए है यहाँ पर, बट आपको फाइट करना पड़ेगा। दूसरा, कुछ लोग को मैं यहाँ स्ट्रॉन्ग बनते देख रही हूँ, और सिर्फ अकेले स्ट्रॉन्ग नहीं, स्पिरिचुअल आपके लिए हेल्प है, स्पिरिचुअल सपोर्ट है आपके लिए। मतलब अगर आप स्ट्रॉन्ग हो, हो सकता है कोई ऐसे पेनफुल जर्नी से आप बाहर आए हो, पर आपके लिए यहाँ पे ईश्वर का साथ है, वो कह रहे मैं हूँ तुम्हारे साथ, तुम आगे बढ़ो। और किसी ऐसी चीज़ से आप निकलो जो पेनफुल था, तो आप अपने इमोशंस वहाँ पे देना नहीं चाहते, अपने इमोशंस आप किसी पे वेस्ट नहीं करना चाहते, ये भी मुझे दिखाई पड़ रहा है आपके लिए। ओके, बता दूँ स्पेशली ये वुमेंस के लिए एक मैसेज आया है यहाँ पर कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज शायद बढ़ रही हैं यहाँ पर। और हम्म, आप में से अगर कुछ लोग कंसीव करना चाह रहे थे, प्रेगनेंसी चाह रहे थे, तो वो भी यहाँ पे आते हुए नज़र आ रही है। एक मैसेज ये भी मिल रहा है, चाहे वो मेल हो या फीमेल, आप दोनों के लिए है ये मैसेज। अपनी फेमिनाइन एनर्जी को ना बैलेंस करो, वो इम्बैलेंस हो गई है। अपनी फेमिनाइन एनर्जी को बैलेंस करने की आपको ज़रूरत है। अपनी केयर करो, सेल्फ लव, सेल्फ लव करो। आप भी इसलिए इम्बैलेंस हो, सेल्फ लव करना शुरू करें। आपके लिए एक, एक डार्क, मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है कि self love, self love, self love, ठीक है। Magician and four of pentacles, मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आप बहुत मेहनत करने वाले हो आने वाले समय में, और अपने फाइनेंसेस को बहुत संभाल के यूज़ करने वाले हो। यहाँ पे कहाँ इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है, ठीक है, थोड़ा सा आप सम-, संभाले हुए। दूसरा ये बात भी दिख रही है कि आप सबको अपने प्लान्स के बारे में नहीं बताने वाले, मेरा नेक्स्ट प्लान क्या होगा। अब आप बहुत ज़्यादा प्राइवेसी यहाँ पे मेंटेन करोगे अपने लाइफ को लेके भी, अपने लव लाइफ में भी, और अपने मतलब खुद का भी। आप किसी को बहुत क्लोज भी होगा ना, आप उसको भी बहुत नहीं बताओगे अपनी बातें, अब अपने तक रखने वाले हो अपने नेक्स्ट प्लान के बारे में। और मैं यहाँ देख रही हूँ आप बहुत ज़्यादा अपने काम पर, अपने करियर पे ही फोकस करने वाले हो, बहुत करियर ओरिएंटेड बनने वाले हो। कुछ मैनिफेस्ट, मनी मैनिफेस्ट कर रहे हो क्या? मनी मैनिफेस्ट कर रहे हो, हो सकता है कि मनी की कमी और मनी को ही मैनिफेस्ट कर रहे हो, तो आपके लिए ये कार्ड भी है। लव लाइफ की बात की जाए तो स्लो, स्लो हो सकती है, पर उसमें आपको ग्रोथ दिखाई पड़ेगी। स्लो है पर ग्रोथ भी है, ठीक है। अ, हम्म, Self love वाली बात मैंने आपको कही थी, वो तो यहाँ पे भी आपके लिए है। दूसरा, आपको अपने ऊपर ध्यान देना है यहाँ पे, अपने ऊपर, अपनी ग्रोथ पे। कोई है जो आप पे नज़र रख रहा है, कोई है जो आपका वेट कर रहा है, कोई है जो आपका, देखो अगर जिस तरह से कार्ड है तो पहले मैं बता दूँ कि देखो अ, अगर फीमेल्स मैं कह दूँ कि आपके लिए कोई वेट कर रहा है, कोई आपका मतलब आप पे नज़र भी रखे हुए है और मतलब आपका इंतज़ार कर रहा है, आपका वेट कर रहा है, मैसेज का, कॉल का, जो भी कह लो, आपका ही समझ लो। और अगर मेल्स देख रहे हैं तो कोई फीमेल है जो आपसे बहुत प्यार करती हैं, ठीक है, वो उन वो बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं उनके मन में आपके लिए। अगर हम ऐसे इन जनरल मैसेज ले तो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि प्यार दोनों ही तरफ है, काफ़ी है, पर वो एक दूसरे को बता ही नहीं पा रहे किसी तरीके से। मतलब है, प्यार है, दोनों साइड है, बट वो बातें ही नहीं हो पा रही आप दोनों के बीच में कि आप दोनों अपने मन की बातें एक दूसरे से करें। ये भी मुझे दिखाई पड़ रहा है। लव और करियर बैलेंस भी करते हुए कुछ लोग यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। ओह माय गॉड, आपकी लाइफ की अब बहुत बड़ी एंडिंग हो रही है और लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ रहा है। एक तो एंडिंग, अब जो चल रहा था वो ख़त्म अब आपकी लाइफ में, अब न्यू फेज़ आपका स्टार्ट होने वाला है। मैसेजेस आपको मिल गए हैं क्या क्या होगा। और यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि अब कुछ न्यू बिगनिंग, जैसे दोनों ही डेथ के कार्ड है, दोनों ही दिखाते हैं एंडिंग एंड न्यू बिगनिंग। तो अब बहुत बड़ा चेंज आ रहा है और स्पेशली ये आपके अंदर भी आ रहा है। एक बदलाव ये आपके अंदर आया, चाहे आप उसको कहते हैं छोटा ही बदलाव है, बहुत नोटिस नहीं कर सकते, लेकिन हो सा-, हो सकता है कि आपके अंदर हो रहा है वो चीज़ें, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.